Hello friends, welcome back to my channel Lata Ki library. आज मैं आपके साथ बहुत ही खूबसूरत पैटर्न शेयर करने जा रही हूँ। इस पैटर्न को आप gents half sweater, full sweater, बच्चों के ऑल प्रोजेक्ट, कार्डिगन, कोटी आदि में अप्लाई कर सकते हैं। इस पैटर्न को बनाने के लिए हमने टेन के मल्टीपल में फंदे डालने हैं और प्लस हमने टू फंदे एक्स्ट्रा डालने। दस नंबर की सिलाई में हमने इस पैटर्न को बना लेना है और फ्रंट साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होगा। अब देखिए पैटर्न की फर्स्ट रो फ्रंट साइड से पहला फंदा उतार लेंगे। फिर देखिए नेक्स्ट हमने एक फंदा सीधा बुन लेना है। एक फंदा सीधा बुना, धागा अपनी साइड करेंगे, आठ फंदे उल्टे, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और आठ। आठ फंदे हमने उल्टे बुन लेने हैं। ये देखिए, फिर धागा पीछे करेंगे और एक फंदा सीधा। तो ये दस फंदों में हमारा पैटर्न आ गया। यही प्रोसेस हमारा आगे रिपीट होगा। एक फंदा सीधा और देखिए फिर आठ फंदे उल्टे बुनेंगे, आठ फंदे उल्टे, धागा पीछे कर लेंगे, एक फंदा सीधा और लास्ट का फंदा भी हमने सीधा बुन लेना है। हमारे प्रोजेक्ट में जितने भी फंदे होंगे हमने यही प्रोसेस रिपीट करते जाना है और फ्रंट साइड से अपनी फर्स्ट रो कंप्लीट कर लेनी है। अब देखिए रॉन्ग साइड से सेकंड रो पहला फंदा उतारेंगे और रॉन्ग साइड से सेकंड रो को हमने उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर लेना है। ये देखिए रॉन्ग साइड से हमारी पैटर्न की सेकंड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की थर्ड रो, थर्ड रो में देखिए पहला फंदा हम बुन के उतारेंगे। अब देखिए नेक्स्ट हमने दो फंदों को ट्विस्ट कर लेना है। तो देखिए बैक साइड की तरफ से हम सेकंड नंबर का फंदा बुन लेंगे। पहले फर्स्ट वाले फंदे को ऐसे स्लिप करेंगे, लेफ्ट नीडल में उठाएंगे और इस फंदे को हम सीधा बुन लेंगे। ये देखिए ये दो फंदों को हमने ट्विस्ट कर दिया। अब देखिए धागा अपनी साइड, छह फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः फंदे उल्टे। धागा पीछे करेंगे। नेक्स्ट हमने दो फंदों को ट्विस्ट कर लेना है। तो देखिए ऐसे सीधी साइड से राइट नीडल को डालेंगे दोनों फंदों में, ऐसे उतार लेंगे। अब इन दोनों फंदों को हम पलटा के ऐसे लेफ्ट नीडल में शिफ्ट करेंगे और दोनों फंदों को एक एक करके सीधा बुन लेंगे। ये देखिए, ये देखिए दस फंदों में हमारा पैटर्न आ गया। सेम प्रोसेस आगे रिपीट होगा। तो देखिए बैक साइड की तरफ से देखिए सेकंड फंदा हम पहले बुनेंगे, फिर फर्स्ट फंदे को स्लिप करेंगे और लेफ्ट नीडल में उठा लेंगे, फिर इस फंदे को सीधा बुन लेंगे। ये देखिए धागा अपनी साइड, छः फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः, छः फंदे उल्टे बुन लेने हैं। फिर धागा पीछे कर लेंगे और देखिए नेक्स्ट हमने दो फंदों को ट्विस्ट करना है तो सीधी साइड से दोनों फंदों में ऐसे सिलाई डालेंगे राइट नीडल, फिर इन फंदों को ऐसे पलटा के लेफ्ट नीडल में शिफ्ट करेंगे और एक एक करके सीधा बुन लेंगे। लास्ट का फंदा सीधा। तो देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की थर्ड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए रॉन्ग साइड से फोर्थ रो। अब फोर्थ रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे और रॉन्ग साइड से फोर्थ रो को हमने उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर लेना है। ये देखिए रॉन्ग साइड से हमारी फोर्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से फिफ्थ रो। अब फिफ्थ रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे, नेक्स्ट फंदा हमने सीधा बुन लेना है। अब देखिए नेक्स्ट हम दो फंदों को ट्विस्ट करेंगे तो देखिए सेकंड फंदा हम पहले बुनेंगे, फर्स्ट फंदा हम बाद में बुनेंगे। इस तरीके से धागा अपनी साइड, चार फंदे उल्टे, धागा पीछे कर लेंगे। नेक्स्ट हमने दो फंदों को ट्विस्ट करना है तो देखिए सीधी साइड से ऐसे सिलाई डालेंगे, दोनों फंदों को राइट नीडल में उतार लेंगे, फिर इनको ऐसे पलटा के लेफ्ट नीडल में शिफ्ट कर लेंगे। अब दोनों फंदों को हमें एक एक करके सीधा बुन लेना है।
अब देखिए नेक्स्ट दो फंदे सीधे आ जाएंगे, दो फंदे सीधे। अब नेक्स्ट देखिए दो फंदों को हमने ट्विस्ट करना है, तो बैक साइड की तरफ से देखिए सेकंड नंबर का फंदा पहले बुनेंगे, फिर लेफ्ट नीडल में फर्स्ट नंबर का फंदा उठाएंगे और इसको सीधा बुन लेंगे। अब देखिए धागा अपनी साइड, चार फंदे उल्टे, एक दो तीन चार, चार फंदे उल्टे, धागा पीछे कर लेंगे। अब देखिए सीधी साइड से देखिए ऐसे सिलाई डालेंगे, दोनों फंदों को राइट नीडल में उतारेंगे, फिर दोनों फंदों को हमने लेफ्ट नीडल में शिफ्ट करना है, फिर एक एक करके इन दो फंदों को सीधा बुन लेना है, फिर लास्ट के दो फंदे सीधे। ये देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी फिफ्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए रॉन्ग साइड से सिक्स रो। अब सिक्स रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे और रॉन्ग साइड से हमने सिक्स रो को उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर लेना है। ये देखिए रॉन्ग साइड से हमारी सिक्स रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से सेवन्थ रो। अब सेवन्थ रो में देखिए पहला फंदा बुन के उतार लेंगे। नेक्स्ट हमने दो फंदे सीधे बुन लेने हैं, दो फंदे सीधे बुने। अब देखिए नेक्स्ट दोनों फंदों को ट्विस्ट कर लेंगे। तो बैक साइड की तरफ से हमने सेकंड नंबर का फंदा पहले बुनना है, फिर हम फर्स्ट नंबर का फंदा बुन लेंगे। धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे, एक दो, धागा पीछे। नेक्स्ट हम दो फंदों को ट्विस्ट करेंगे, दोनों फंदों को ऐसे राइट नीडल में उतारेंगे और ऐसे पलटा के लेफ्ट नीडल में शिफ्ट करेंगे। फिर दोनों फंदों को हमें एक एक करके सीधा बुन लेना है। अब नेक्स्ट देखिए एक दो तीन चार, चार फंदे सीधे बुनेंगे। अब देखिए नेक्स्ट हम दो फंदों को ट्विस्ट कर लेंगे, तो बैक साइड की तरफ से सेकंड फंदा पहले बुनेंगे, फर्स्ट फंदा लेफ्ट नीडल में उठाएंगे और इसको भी सीधा बुन लेंगे। धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे। फिर देखिए दोनों फंदों को हम ऐसे राइट नीडल में उतारेंगे, फिर ऐसे पलटा के इनको लेफ्ट नीडल में शिफ्ट करेंगे और एक एक करके सीधा बुन लेंगे। नेक्स्ट हम देखिए एक दो, दो फंदे सीधे, लास्ट का फंदा भी सीधा। तो देखिए फ्रंट साइड से हमारी सेवन्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए रॉन्ग साइड से एट्थ रो।
एट्थ रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे और रॉन्ग साइड से हमने एट्थ रो को उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर लेना है। सेम प्रोसेस को रिपीट करते हुए। ये देखिए रॉन्ग साइड से हमारी एट्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से नाइन्थ रो। अब नाइन्थ रो में देखिए पहला फंदा बुन के उतारेंगे। नेक्स्ट देखिए एक, दो, तीन, तीन फंदे हमने सीधे बुने। अब देखिए नेक्स्ट दो फंदों को ट्विस्ट करेंगे तो सेकंड नंबर का फंदा पहले बुनेंगे बैक साइड की तरफ से। फिर देखिए पहला फंदा स्लिप करेंगे और लेफ्ट नीडल में उठाएंगे, फिर इस फंदे को सीधा बुनेंगे। अब देखिए नेक्स्ट हमने दो फंदे ट्विस्ट करने हैं तो सीधी साइड से सिलाई डालेंगे राइट नीडल, और देखिए ऐसे पलटा के इन दो फंदों को लेफ्ट नीडल में शिफ्ट करेंगे और एक एक करके सीधा बुन लेंगे। ये देखिए, फिर देखिए नेक्स्ट एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः, छः फंदे हमने सीधे बुने। अब नेक्स्ट देखिए दो फंदे ट्विस्ट करेंगे, बैक साइड की तरफ से सेकंड फंदा बुनेंगे पहले, फिर फर्स्ट फंदा बुन लेंगे। फिर देखिए दोनों फंदों को हम ऐसे राइट नीडल में उतारेंगे और फिर ऐसे पलटा के लेफ्ट नीडल में शिफ्ट करेंगे। दोनों फंदों को एक एक करके सीधा बुन लेंगे। फिर देखिए नेक्स्ट एक, दो, तीन, तीन फंदे सीधे, लास्ट का फंदा भी सीधा। ये देखिए फ्रंट साइड से हमारी नाइन्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए रॉन्ग साइड से टेंथ रो। अब टेंथ रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे और रॉन्ग साइड से हमने टेंथ रो को उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर लेना है। सेम प्रोसेस को रिपीट करते हुए। देखिए रॉन्ग साइड से हमारी टेंथ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से इलेवेंथ रो। अब इलेवेंथ रो में हमारा पैटर्न रिपीट होगा। इलेवेंथ रो को हमने फर्स्ट रो की तरह बुनते हुए कंप्लीट करना है। तो देखिए पहला फंदा बुन के उतार लेंगे, नेक्स्ट फंदा सीधा बुनेंगे।
धागा अपनी साइड करेंगे, आठ फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, आठ फंदे उल्टे। धागा पीछे कर लेंगे और देखिए नेक्स्ट, एक, दो, दो फंदे सीधे, आठ फंदे उल्टे, आठ फंदे उल्टे, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, लास्ट का फंदा भी सीधा। तो देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी इलेवेंथ रो कंप्लीट हो गई। इलेवेंथ रो में हमारा पैटर्न रिपीट हो रहा था। इलेवेंथ रो को हमने फर्स्ट रो की तरह बुनते हुए कंप्लीट किया। अब रॉन्ग साइड से देखिए जो हमारी ट्वेल्थ रो आएगी उसको हम सेकंड रो की तरह बुनते हुए कंप्लीट करेंगे। इस तरह हम अपने पैटर्न को रिपीट करते जाएंगे और बन के देखिए हमारा पैटर्न कुछ इस तरह से आ जाएगा। ये देखिए बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान पैटर्न है। आप इसे ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारा video पसंद आया हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और आप हमारे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.